Hello students, आज हम vocabulary की पार्ट टू पार्ट टू लेके आए हैं vocabulary का। इसके पहले हमने पार्ट वन चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। आज हम प्रैक्टिस सेट देखेंगे सिनोनिम्स के पार्ट टू। लास्ट वीडियो में हमने ट्वेंटी क्वेश्चन रखे थे, आज भी हम ट्वेंटी क्वेश्चन ही रखेंगे। ओके, वीडियो के अंत में आप लोग ज़रूर अपना स्कोर बताइएगा कि कितना स्कोर आपने इसमें गेन किया है, कितने स्कोर आपके आए हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन में कितने स्कोर आए हैं। ओके, फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में उनका नाम ज़रूर बताऊंगी जिनके स्कोर अच्छे हैं। Okay, so let's begin. Last video में हमने ट्वेंटी क्वेश्चन देख लिए थे, ट्वेंटी मीनिंग हमने पढ़ लिया था। आज हम ट्वेंटी वन से देखेंगे। इनफॉर्म, ये एक सीरीज है जो हम लोग की सीरीज चलती रहेगी टिल एग्जाम, मतलब चलता ही रहेगा, क्योंकि मीनिंग जो ऐसी vocabulary एक ऐसा सेशन है, मतलब vocabulary की हर एग्ज़ाम में आता ही है, और बाय the way exam में नहीं भी आता है तो हमको जानना चाहिए। Vocabulary जितना हमारे अंदर रहेगा उतना ही अच्छा, जितना भी vocabulary की हमारी जितना भी नॉलेज रहेगा हमको, वो हमारे लिए ही फ़ायदेमंद है, फ्रूटफुल है, है ना। तो ये सीरीज चलती रहेगी vocabulary की। <coughs> इनफर्म, इनफर्म मीन्स क्या होता है? इनफर्म मतलब होता है कमज़ोर। क्या होता है? कमज़ोर। तो क्या हो जाएगा? अनस्टेडी, टिमिड या नर्वस या वीक। तो इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? राइट आंसर क्या है? अनस्टेडी। पहले हम चार ऑप्शन को देख लेते हैं। अनस्टेडी मीन्स क्या होता है? अस्थिर। स्टेडी मतलब होता है स्थिर, अनस्टेडी मतलब अस्थिर। टिमिड सभी को पता है, डरपोक। नर्वस ये भी पता है, घबराहट जिसको हम नर्वस बोलते हैं, और वीक तो पता ही है। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, वीक। ओके, अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा, आप लोग भी साथ साथ चलते देखिए, देखते रहिए कितना आपकी आपने सही किया है। कॉर्डियल, कॉर्डियल मीन्स क्या होता है? कॉर्डियल मीन्स होता है मैत्रीपूर्ण, सौहार्दपूर्ण, दोस्ताना जिसे बोलते हैं। इसे हम मैत्रीपूर्ण, सौहार्दपूर्ण बोल सकते हैं या फिर बोल सकते हैं दोस्ताना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? अफेक्शनेट, जेनरस, फ्रेंडली, काइंड। क्या होना चाहिए? तो अफेक्शनेट मतलब होता है स्नेही, और जेनरस मतलब होता है उदारू, सॉरी उदार, और काइंड पता ही है, फ्रेंडली मतलब क्या होता है? दोस्ताना या मैत्रीपूर्ण। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। C is correct here. Okay, आपको यहाँ पे एक नई मीनिंग मिल गई है। नेक्स्ट, धीरे धीरे आप देखेंगे कि जो मीनिंग का स्तर है वो धीरे धीरे मॉडरेट होते जाएगा, फिर धीरे धीरे टफ होते जाएगा। शोल, शोल मीन्स क्या होता है? अकेला। ये तो इजी है। शोल मीन्स क्या होता है? अकेला। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? इसका सही राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ओनली, प्रिंसिपल, इंपॉर्टेंट या इमीडिएट। तो ओनली मतलब भी पता ही है, प्रिंसिपल ये सभी को पता है, इमीडिएट पता है आप लोग को, इमीडिएट मतलब होता है तत्काल, इंपॉर्टेंट भी पता है, सारे मतलब बहुत इजी वर्ड है, इजी मीनिंग है सारे ही। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ओनली हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ओनली।
जो टफ रहेंगे ऑप्शन उसका मैं ज़रूर हिंदी बता दूंगी, उसकी मीनिंग बता दूंगी, और ये सारे ही इजी हैं, सभी को पता है। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए। नेक्स्ट, नेक्स्ट है सिस्टमेटिकली। सिस्टमेटिकली मीन्स क्या होता है? व्यवस्थित रूप से, व्यवस्थित ढंग से कोई चीज़ हो। तो यहाँ पे आपके इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? साइंटिफिकली दिया हुआ है, टेक्निकली दिया हुआ है, मेथोडिकली हुआ है और सिमेट्रिकली हुआ है। तो यहाँ पे क्या होगा? साइंटिफिकली मतलब क्या होता है? वैज्ञानिक रूप से, सभी को पता है। टेक्निकली मतलब तकनीकी रूप से, मेथोडिकली मतलब विधि, विधिपूर्वक, और सिमेट्रिकली मतलब होता है सम्मित रूप से। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? सो करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा सी हो जाएगा, मेथोडिकली। इसका मतलब होता है विधिपूर्वक, यानी कि व्यवस्थित ढंग से। नेक्स्ट <clears throat> होलसम। होलसम मीन्स क्या होता है? तो होलसम, होलसम मतलब होता है पौष्टिक। क्या होता है? पौष्टिक। सो यहाँ पे कंप्लीट दिया हुआ, राइप दिया हुआ, साउंड दिया हुआ, डिजायरेबल। इसका कहीं भी इसका ऑप्शन दिख नहीं रहा कि इसमें कोई ऑप्शन होगा भी। तो ये चारों ऑप्शन ही इसमें गलत हैं। इसका मतलब होता है पौष्टिक, होलसम मतलब ये, इसको आप लोग अगर सिनोनिम में बोल सकते हैं तो लाइट बोल सकते हैं। वन मिनट। होलसम मतलब होता है पौष्टिक, इसको आप लोग अच्छा सिनोनिम है न्यूट्रियस बोल सकते हैं। इसका सिनोनिम है न्यूट्रियस। ओके, न्यूट्रियस भी बोल सकते हैं, लाइट भी बोल सकते हैं, लाइट या फिर प्रॉपर बोल सकते हैं, ये सारे इसके सिनोनिम में ही आते हैं। ओके, या फिर एनालेप्टिक बोल सकते हैं, अच्छा वर्ड है एनालेप्टिक। ठीक है, तो ये होलसम का सिनोनिम क्या है? न्यूट्रियस, प्रॉपर, लाइट, एनालेप्टिक। तो ये आप लोग ज़रूर लिख लीजिएगा क्योंकि इसमें कहीं भी है नहीं ऑप्शन, थोड़ी बहुत तो एरर रहती है ना। नेक्स्ट प्रिजुडाइज। प्रिजुडाइज मीन्स क्या होता है? प्रिजुडाइज मतलब होता है पक्षपातपूर्ण करना, मतलब पक्षपात करना। तो यहाँ पे हमारा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? इग्नोरेंट, फुलिश, बायस्ड या कंफ्यूज। तो इग्नोरेंट मतलब होता है अज्ञानी, सभी को पता है, और फुलिश ये तो पता ही है, कंफ्यूज ये भी पता है, बायस्ड जो होता है, बायस्ड मतलब भी होता है पक्षपातपूर्ण, पक्षपात करना, प्रिजुडाइज। सो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा सी हो जाएगा। Okay, next monument. Monument means क्या होता है? स्मारक। क्या होता है? स्मारक। तो यहाँ पे हमारा पहले हम चार ऑप्शन देख लेते हैं। टॉम्ब, टॉम्ब मीन्स क्या होता है? मकबरा, सभी को पता है क्या होता है, मकबरा। अब मेमोरियल मतलब क्या होता है? स्मारक। और आपका मौसेलियम, मौसेलियम मतलब क्या होता है? समाधि।
क्या होता है? समाधि। और एपिटाफ ये भी आपका स्मृति लेख है या समाधि लेख बोल सकते हैं। ये दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे का सिनोनिम है, सिनोनिम्स हैं, स्मृति लेख या समाधि लेख। तो टॉम इस मकबरा होता है, मेमोरियल मतलब क्या होता है? मेमोरियल मतलब होता है स्मारक, और मौसीलियम मतलब होता है समाधि, एपिटा एपिटाफ एपिटाफ मतलब होता है स्मृति लेख या समाधि लेख। सो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मोनूमेंट का बी इज करेक्ट यार, memorial. Okay, next, care. Care means बहुत इजी वर्ड है। केयर देखभाल, प्रेशर, ट्रबल, कंसर्न या डिस्ट्रेस। डिस्ट्रेस तो प्रेशर मतलब क्या होता है? प्रेशर मतलब दबाव देना, ट्रबल परेशानी, डिस्ट्रेस मतलब भी होता है परेशानी या संकट, कंसर्न मतलब चिंता। तो यहाँ पे इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, कंसर्न। ओके, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी। नेक्स्ट, ये इजी था, बहुत इजी था ये। ट्रिवियल, ट्रिवियल मीन्स क्या होता है? मामूली, तुच्छ बोल सकते हैं इसको, कहते हैं ना बहुत ट्रिवियल पर्सन है, तुच्छ, तुच्छ है या मामूली। तो ये ऑप्शन में है इरेलीवेंट, अनपॉपुलर, स्टूपिड, इनसिग्निफिकेंट। क्या होगा यहाँ पे? तो इरेलीवेंट मीन्स क्या होता है? अप्रासंगिक, और अनपॉपुलर पता ही सबको, स्टूपिड पता ही है, इनसिग्निफिकेंट जो आपका है महत्वहीन। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ट्रिवियल का मतलब मामूली, तुच्छ, तो यहाँ पे डी इज करेक्ट हो जाएगा। इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा? Insignificant. Okay, next, competent. Competent means क्या होता है? सक्षम। क्या होता है? सक्षम। तो इफिशियंट, पहले हम चार ऑप्शन देख लेते हैं। इफिशियंट मतलब होता है कुशल या सक्षम, सुटेबल, सुटेबल मतलब होता है उपयुक्त, इंटेलिजेंट पता ही है बुद्धिमान, एक्सपीरियंस्ड मतलब अनुभवी। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए इज करेक्ट हो जाएगा। इफिशियंट, इफिशियंट मतलब भी होता है सक्षम या कुशल। ओके, सक्षम या कुशल, efficient. Next, indiscriminate. Indiscriminate means क्या होता है? इनडिस्क्रिमिनेट मतलब होता है अंधाधुंध, या फिर आप इसको बोल सकते हैं इनडिस्क्रिमिनेट अविवेकी, अविवेकी बोल सकते हैं या विवेकहीन बोल सकते हैं, विचारपूर्ण बोल सकते हैं, ये सारे इसके वो हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? अनडिफ्रेंशिएटेड या इंस्टेंट या सेंसिबल या डिस्क्रीट। यहाँ पे क्या हो जाएगा?
ओके, अनडिफ्रेंशिएट मीन्स क्या होता है? उदासीन। और इंस्टेंट पता ही है, तत्काल, सेंसिबल। डिस्क्रीट मीन्स क्या होता है? बुद्धिमान। ये अच्छा वर्ड है, बुद्धिमान। ओके, बुद्धिमान। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो इसमें नहीं है कहीं भी करेक्ट ऑप्शन, आप एक इसका देख लीजिएगा। इनडिस्क्रिमिनेट मीन्स क्या होता है? अविवेकी, जिसे आप रेकलेस बोल सकते हैं, रेकलेस, रेकलेस या फिर एमलेस, ये इसका करेक्ट सिनोनिम वर्ड हो जाएगा इनडिस्क्रिमिनेट का। कहीं कहीं आपको ये भी मिलेगा, बट ये मैं इस पे जाना नहीं चाहूँगी। ओके, इसमें और ऑप्शन है नहीं, तो इसका ऑप्शन, इसका यही एक ऑप्शन है, रेकलेस पे जा सकते हैं आप। इनडिस्क्रिमिनेट का सिनोनिम अगर है तो रेकलेस, एमलेस, ये सारे इसके सिनोनिम्स हैं। Okay, next, literal. Literal, literal means क्या होता है? शाब्दिक। तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं, वर्बैटम, फॉर्मल, फैक्चुअल या आउटडेटेड। तो वर्बैटम मतलब भी होता है शब्दशः, फॉर्मल औपचारिक, फैक्चुअल मतलब होता है तथ्यात्मक, आउटडेटेड मतलब, आउटडेटेड मतलब पुराना, ओल्ड। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट मीनिंग जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। सी भी हो जाएगा फैक्चुअल और वर्बैटम, दोनों ही यहाँ पे मीनिंग सही है लिटरल की, क्योंकि लिटरल मतलब, लिटरल मतलब होता है शाब्दिक, तो वर्बैटम मतलब भी होता है शाब्दिक या शब्दशः, फैक्चुअल मतलब भी होता है। ये तीनों ही एक दूसरे का क्या है? सिनोनिम्स हैं। तो यहाँ पे दो दो वर्ड दिया, तो आप यहाँ पे दोनों ही देख लीजिएगा, दोनों ही अगर आप नोट डाउन कर रहे हैं तो दोनों ही नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि लिटरल का ये तीनों आपस में एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं। Okay, next, intricate. Intricate means क्या होता है? इंट्रिकेट मीन्स होता है जटिल। क्या होता है? जटिल। तो आपके ऑप्शन में है पजलिंग, इल्यूजिव, कॉम्प्लिकेटेड, असर्टिव। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? पजलिंग। सभी को पता, पता, मतलब पजलिंग मीन्स क्या होता है? पजल, जो पेचीदा हो, बहुत पजलिंग टाइप का हो, परेशान, मतलब परेशान नहीं बोल सकते, पेचीदा टाइप का पजलिंग, हैरान या परेशान बोल सकते हैं। इल्यूजिव मतलब, इल्यूजिव मतलब होता है मायावी, कॉम्प्लिकेटेड मतलब होता है जटिल, असर्टिव सभी को पता है। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, complicated. Okay, next, next question है, नेक्स्ट मीनिंग है एक्सपेडिशियसली। एक्सपेडिशियसली, एक्सपेडिशियसली मतलब क्या होता है? शीघ्र या जल्दी, शीघ्र या जल्दी। तो ऑप्शन देख लेते हैं पहले हम, रूडली, जेंटली, मीकली या क्विकली। तो रूडली मतलब क्या होता है? अशिष्टता से, जेंटली मतलब धीरे, और मीकली मतलब क्या होता है? मीकली मतलब विनम्र टाइप का, अच्छा वर्ड है ये, विनम्र। ओके, मीकली, और क्विकली मतलब जल्दी। तो सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ओके, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट है इडियोसिंक्रेसी। इडियोसिंक्रेसी मीन्स क्या होता है? लत। क्या होता है? लत, लत। वन मिनट। इडियोसिंक्रेसी मीन्स क्या होता है? लत। ओके, तो यहाँ पे हम ऑप्शन में है demands, need, ideology, eccentricity. Eccentricity. तो यहाँ पे डिमांड मतलब सभी को पता है, डिमांड मतलब क्या होता है? मांग। नीड मतलब ज़रूरी, ज़रूरत, और आइडियोलॉजी मतलब होता है विचारधारा। <clears throat> इसको लिख लीजिएगा, विचार, <clears throat> विचारधारा। और एक्सेंट्रिसिटी मतलब होता है सनकीपन। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ओके, इडियोसिंक्रेसी मतलब होता है लत या फिर पागलपन, ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट, वन मिनट, हम्म, सही है। बैरन, बैरन मीन्स क्या होता है? बंजर। बैरन मीन्स क्या होता है? बंजर। फर्टाइल, फर्टाइल मीन्स क्या होता है? उपजाऊ। प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव मीन्स क्या होता है? उत्पादक। और स्टेराइल मतलब क्या होता है? बांझ, जिसे हम बंजर बोल सकते हैं। फ्रूटफुल मतलब होता है लाभदायक। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, स्टेराइल। स्टेराइल मतलब होता है बांझ या फिर बंजर। और इसका अगर ये तो हो गया, अगर इसका अपोजिट पूछ लिया तो फर्टाइल हो जाएगा तुरंत। स्टेराइल का अपोजिट क्या हो गया? फर्टाइल। या बैरन का क्या हो जाएगा? फर्टाइल हो जाएगा, अपोजिट। और सिनोनिम है तो ये दोनों सिनोनिम है, है ना। नेक्स्ट, ऑब्सीन। ऑब्सीन मतलब होता है अश्लील। तो यहाँ पे ऑप्शन जो है indecent, unclear, unpleasant, disgusting. Indecent मतलब होता है अशोभनीय, अनक्लियर मतलब अस्पष्ट, अनप्लीजेंट मतलब अप्रिय, डिस्गस्टिंग मतलब घृणित। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, इनडिसेंट। ऑप्शन मतलब अश्लील या अशोभनीय होता है, तो यहाँ पे इनडिसेंट हो जाएगा। Okay, next, vigilance. Vigilance means क्या होता है? जागरूकता। क्या होता है? जागरूकता, विजिलेंस। तो ऑप्शन देख लेते हैं, कॉशन, ओवरसाइट, केयरलेसनेस, नेग्लेक्ट। तो कॉशन मीन्स क्या होता है? सावधानी। ओवरसाइट मीन्स क्या होता है? निरीक्षण। और केयरलेसनेस लापरवाही, निग्लेक्ट मतलब क्या होता है? उपेक्षा। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा A. A is correct here, caution हो जाएगा। विजिलेंस मतलब जागरूकता, तो कॉशन मतलब भी जागरूकता या सावधानी। Okay, next, फोरमोस्ट, फोरमोस्ट मीन्स क्या होता है? सबसे महत्वपूर्ण, मतलब सबसे महत्वपूर्ण या सबसे आगे, ऐसा बोल सकते हैं, सबसे आगे या सबसे महत्वपूर्ण। तो ओनली केवल होता है फर्स्ट, पहले, सबसे आगे। और मोस्ट इंथ्रेलिंग, इंथ्रेलिंग मतलब क्या होता है? इंथ्रेल मतलब आकर्षक, और प्रीप्लेक्सिंग मतलब परेशान, सबसे ज़्यादा, बहुत ज़्यादा परेशान। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, फर्स्ट। फर्स्ट मतलब होता है सबसे पहले, सबसे आगे। फोरमोस्ट मतलब भी होता है सबसे पहले, सबसे आगे या सबसे महत्व, सबसे महत्वपूर्ण। नेक्स्ट, मॉर्न, बहुत इजी है ना, आप लोगों को बहुत इजी मीनिंग लग रही होगी, सबका आना चाहिए ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी, किसी का भी कम नहीं आना चाहिए क्योंकि इजी मीनिंग है, कुछ ही मीनिंग, एक दो मीनिंग थोड़ी टफ सी लग रही है लेकिन ज़्यादा टफ वो भी नहीं है। <clears throat> मॉर्न, मॉर्न मीन्स क्या होता है? विलाप करना, शोक मनाना। सो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा? स्क्रीम, क्राई, लेमेंट, रिग्रेट। तो सभी को पता है, आप लिटरेचर में तो कितनी मरतबा पढ़ चुके होंगे मॉर्न, लेमेंट, है ना। तो स्क्रीम मतलब क्या होता है? चीख, सभी को पता है, क्राई, रिग्रेट, ये सभी को पता है। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर लेमेंट हो जाएगा। <coughs> ओके, मॉर्न मतलब विलाप करना, शोक मनाना, लेमेंट मतलब भी होता है विलाप करना। ये सब तो जितने बच्चे लिटरेचर पढ़ रहे होंगे ना, उनके जुबान पे होगा ये lament. Next, fragile, fragile, fragile means क्या होता है? कमज़ोर। अच्छा वर्ड है फ्रेजाइल, मतलब होता है कमज़ोर। लास्टिंग कहते हैं ना, एवर लास्टिंग है, अस्थाई। स्टर्डी मतलब कठोर, वीक मतलब कमज़ोर, ड्यूरेबल मतलब टिकाऊ। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। C is correct here. And last question है आज का, यूनिक। यूनिक मीन्स होता है यो अद्वितीय या अनोखा बोल सकते हैं। अनयूजुअल, स्पेशल, ऑर्डिनरी और यहाँ पे क्या है? कॉमन। सो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अनयूजुअल सभी को पता है सामान्य, स्पेशल विशेष, ऑर्डिनरी साधारण और कॉमन सामान्य। सो यहाँ पे यूनिक का, अ, करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? स्पेशल। ओके, इसका करेक्ट सिनोनिम क्या हो जाएगा? स्पेशल हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो इसमें हम twenty question, I think twenty question या ट्वेंटी वन हो गए होंगे। तो अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा और मीनिंग तो आप लोग को बहुत ईजी लग रही होगी, है ना, धीरे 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 टफ होगा। ओके, तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और स्कोर ज़रूर बताइएगा। जितने बच्चे आज की वीडियो में, आज की क्लास में अपना स्कोर बताएंगे, मैं उनका नाम कल की क्लास में ज़रूर लूँगी, जो भी अपना स्कोर बताएंगे। ओके, सो अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching.